तुम जानना चाहते हो वहाँ सब कुछ कैसा था? खंडहर मेरे जीवन का सबसे मुश्किल वक्त था। कभी भी बम फटते थे, गोलियाँ चारों तरफ़ से चलती थी, रोते चिल्लाते लोग, हमें उनकी भाषा भी नहीं समझ में आती थी। एक दिन हम एक शहर को तहस नहस करके वहाँ से गुजर रहे थे। तभी एक चार साल की बच्ची, काली बड़ी बड़ी आँखों वाली, इतनी प्यारी कि देखोगे तो देखते ही रह जाओगे। बमबार्डी ने जो खंडहर बना दिया था, उस पर खड़ी थी, अकेली, असहाय। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि करना क्या है, रोना है, भागना है, चीखना है या चिल्लाना है। मैं उस नन्ही परी के पास गया, घुटने टेक कर उसकी गहरी आँखों में देखकर कहा, हाय, मैं अरुण हूँ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसने अपने नन्हे छोटे छोटे हाथ मेरे सीने में डाल दिया। उस वक्त मैंने यह महसूस किया कि उसके नन्हे हाथ मेरे इतने ज़ोर से पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। उस समय वो छोटी बच्ची जो कुछ भी महसूस कर रही थी, उसे मैं अपने सीने में एहसास कर रहा था। जब मैं उसे गले लगाए हुए था, तब मैंने नीचे ज़मीन पर देखा, मलबे में एक हाथ दबा हुआ था और वो हाथ उसकी माँ का था, इसलिए वो वहाँ से हिल नहीं रही थी। बर्बादी और बेबसी के मंजर ने मुझे बीमार कर दिया। हम युद्ध में यह सोचकर जाते हैं कि हम मानवता के भलाई के लिए लड़ेंगे। हम सोचते रहते हैं, सवाल करते रहते हैं, हर चीज़ पर सवाल करते हैं। हमारा दिमाग सवाल के बनवार में घूमते रह जाता है। ऐसा लगता है कि हम पागल हो चुके हैं। क्या सही है, क्या गलत है, क्या जो कुछ भी हो रहा है वो भगवान की मर्ज़ी है या भगवान है भी।